चलिए आपको सीधे लिए चलते हैं बीकानेर, जहां पर एमजीएच यूनिवर्सिटी के कार्यक्रम में मंत्री अर्जुन राम मेघवाल शिरकत कर रहे हैं।
स्वागत भाषण के लिए मैं सादर आमंत्रित करना चाहूंगी माननीय सचिव न्याय विभाग श्री एस के जी रहाते जी को। स्वागत है।
भारत के माननीय मुख्य न्यायाधीश डॉक्टर न्यायमूर्ति डॉक्टर DY Chandrachud जी, माननीय विधि और न्याय मंत्री भारत सरकार श्री अर्जुन राम मेघवाल जी, Rajasthan उच्च न्यायालय के माननीय मुख्य न्यायाधीश श्री मनिंद्र मोहन श्रीवास्तव जी, Rajasthan के माननीय विधि एवं कानून मंत्री श्री जोगाराम पटेल जी, प्रोफेसर मनोज दीक्षित, कुलपति महाराजा गंगाराम विश्वविद्यालय बीकानेर, संयुक्त सचिव न्याय विभाग श्री नीरज गायगी, न्याय विभाग सीएससी और एसएलएसए के अधिकारीगण, टेलीलॉ पदाधिकारीगण, लॉ कॉलेज के एलडी संकाय सदस्य और छात्रगण, मीडिया समुदाय के प्रतिनिधिगण, उपस्थित सभी अतिथिगण, नमस्कार। अत्यंत हर्षोल्लास और एक महान उद्देश्य की भावना के साथ मैं आप सभी का यहाँ पर हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। जैसा कि आप अवगत हैं, इस वर्ष 26 जनवरी को Bharat Ratna doctor B R Ambedkar द्वारा रचित भारत का संविधान एवं भारत गणतंत्र ने 75वें वर्ष में प्रवेश किया है। इसी उपलक्ष्य में न्याय विभाग भारत सरकार ने माननीय न्याय एवं कानून मंत्री श्री अर्जुन राम मेघवाल जी के मार्गदर्शन में माननीय उपराष्ट्रपति महोदय के कर कमलों द्वारा एक देशव्यापी वर्ष भर चलने वाला यह अभियान हमारा संविधान हमारा सम्मान का उद्घाटन किया था।
आज Rajasthan के ऐतिहासिक और सांस्कृतिक रूप से समृद्ध शहर बीकानेर में इस अभियान का क्षेत्रीय एवं राज्य स्तर का उद्घाटन किया जा रहा है। यह सर्वविदित है कि संविधान हमारे लोकतांत्रिक समाज का मूल आधार है। हमारे जैसे विविधतापूर्ण और बहुलवादी समाज में मेरा मानना है कि संविधान एकजुटता की एक बहुत बड़ी शक्ति का काम करता है। हमारे संविधान में निहित आदर्शों से प्रेरित होकर यह अभियान संवैधानिक साक्षरता को बढ़ावा देने, अधिकारों और कर्तव्यों के बारे में जागरूकता को बढ़ावा देने और हमारी लोकतांत्रिक विरासत में गर्व और स्वामित्व की भावना पैदा करने का प्रयास करता है। इस मौके पर भारत के माननीय मुख्य न्यायाधीश महोदय की उपस्थिति पाकर वास्तव में हम गौरवान्वित महसूस कर रहे हैं। हम आभारी हैं कि भारत के आदरणीय मुख्य न्यायाधीश महोदय ने अपना बहुमूल्य समय निकालकर हमारे बीच बीकानेर में उपस्थित होते हुए इस अवसर पर आ, हमें अपने बहुमूल्य मार्गदर्शन और ज्ञान के शब्द देने में हम सभी को लाभान्वित करेंगे। मैं न्याय विभाग भारत सरकार की तरफ से भारत के माननीय मुख्य न्यायाधीश महोदय का हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। हम माननीय विधि और न्याय राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार आदरणीय श्री अर्जुन राम मेघवाल जी की उपस्थिति से बेहद सम्मानित महसूस कर रहे हैं। माननीय मंत्री जी के प्रबल नेतृत्व एवं मार्गदर्शन में न्याय विभाग ने भारत के 75वें गणतंत्र वर्ष के दौरान इस देशव्यापी हमारा संविधान हमारा सम्मान अभियान की रूपरेखा बनाई है, जिसके लिए हम मंत्री जी के आभारी हैं। मान्यवर, आज इस अभियान के बारे में आपके विचार और दृष्टिकोण से इस सभागृह में उपस्थित सभी प्रतिभागी अवश्य ही लाभान्वित होंगे। मुझे यकीन है कि आपकी गहरी और अटूट प्रतिबद्धता Rajasthan राज्य में इस अभियान को अधिक गहन गति पैदा करेगी। हमारे बीच Rajasthan उच्च न्यायालय के माननीय मुख्य न्यायाधीश महोदय भी उपस्थित है, जिनका मैं तहे दिल से स्वागत करता हूं। Rajasthan सरकार के माननीय विधि एवं कानून मंत्री जी भी अपने व्यस्तम कार्यक्रम से समय निकालकर हमारे बीच उपस्थित हुए हैं, उनका भी मैं हार्दिक स्वागत करता हूं। Rajasthan के माननीय कानून मंत्री जी और Rajasthan के माननीय मुख्य न्यायाधीश महोदय के सहयोगात्मक नेतृत्व अवश्य हमारे इस अभियान को और अधिक बल देगा। मैं महाराजा गंगा सिंह यूनिवर्सिटी के कुलपति प्रोफेसर मनोज दीक्षित जी और उनकी टीम का भी स्वागत करता हूं और शिक्षाविदों और छात्रों की को अभियान का समर्थन करने में उनकी प्रतिबद्धता के लिए धन्यवाद देता हूं। हमारे बीच Rajasthan उच्च न्यायालय के माननीय न्यायाधीश श्री अशोक जैन जी भी उपस्थित हैं, जो पहले न्याय विभाग में न्याय विभाग के साथ काफ़ी क्लोज कोऑर्डिनेशन के साथ नालसा में मेंबर सेक्रेटरी के रूप में थे और अभी Rajasthan उच्च न्यायालय में माननीय न्यायाधीश महोदय है। श्री अशोक जैन जी का भी मैं स्वागत करता हूं। मैं ये निश्चित रूप से।
बात कह दूंगा ना, कोई आप बन जाओ कोई और बन जाओ। तो राजाओं ने सबने ये गंगा सिंह जी की ऐसा वक्तृत्व था, सारे राजा मिले उस मीटिंग में और उन्होंने कहा महाराजा गंगा सिंह जी हम तो आपको ही सेक्रेटरी जनरल बनाते हैं। तो पहले वो secretary general chamber of princes के महाराजा गंगा सिंह जी रहे। जब दूसरी मीटिंग हुई उन्होंने कहा सेक्रेटरी जनरल नाम ठीक नहीं, कई राजाओं ने आपत्ति की, ये तो ठीक नहीं है साहब, ये कोई एसोसिएशन थोड़ी है, तो महाराजाओं का एक संगठन है, तो क्या होना चाहिए? तो चांसलर सब ठीक लगा। तो फिर चांसलर जो बने पहले वो भी महाराजा गंगा सिंह जी बने चैम्बर ऑफ प्रिंसेस के, वो भी पहले बने। लेकिन उसके बाद सुप्रीम कोर्ट से क्या संबंध है? पहली सीटिंग उनकी कहीं और होती थी, लेकिन जब पार्लियामेंट बन गई तो पार्लियामेंट में चैम्बर ऑफ प्रिंसेस को कमरा दिया गया, जिसको हम आजकल रीडिंग रूम कहते हैं। कुछ ऐसे साथी हैं बीकानेर के जो गए हैं, मैंने उनको दिखाया वो पुरोहित जी, हाँ ठीक है आप सही कह रहे हो, आप ही कहते क्या हमसे? तो वो जो रीडिंग रूम है वो कभी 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 प्रीवी काउंसिल भी बैठती थी, आती थी। तो उन्होंने कहा भाई ये खाली करना पड़ेगा, तो चैम्बर ऑफ प्रिंसेस वहां से वो जगह खाली हुई और फिर प्रीवी काउंसिल भी कई बार बैठे। लेकिन सुप्रीम कोर्ट शुरू हुआ 28 जनवरी 1950 को। सुप्रीम कोर्ट, हमारा देश आजाद होने के बाद सुप्रीम कोर्ट शुरू हुआ। हमारे संविधान के तीन जो प्रमुख अंग है उसमें एक प्रमुख अंग न्यायपालिका है, उसकी शुरुआत होती है 28 जनवरी 1950 को। और पहला सुप्रीम कोर्ट जो बैठा वो बैठा जहां कहीं महाराजा गंगा सिंह जी उस चैम्बर में बैठते थे उसमें बैठा। मोहन सुराना जी जोर ताली बजाओ तो जोर बजाओ मोहन जी थे ताली तो ताली तो जोर बजानी चाहिए नहीं। वहां बैठा तो मैंने कहा आपका ये तो हेरिटेज हो गई है बिल्डिंग। बाद में जब देश आजाद हुआ और ये सुप्रीम कोर्ट 4-5 साल बैठा था वहां, फिर सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग आ गई, तो फिर तब तक अटल जी आ गए, उन्होंने कहा लाइब्रेरी होनी चाहिए, तो अटल जी ने उस उस जगह को लाइब्रेरी बना दिया, तो वहां लाइब्रेरी हुई बहुत जोरदार। फिर अटल जी जब प्रधानमंत्री बने तो उन्होंने कहा ये जगह छोटी है और ये आज भी रीडिंग रूम है, उसके ऊपर जाएंगे तो आपको बहुत सुंदर सा वो चैम्बर है सर, तो उसमें भी कभी एक दिन आपका आना होगा तो अच्छा लगेगा। इसलिए महाराजा गंगा सिंह जी का भी संबंध सुप्रीम कोर्ट से, और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस आज माननीय चीफ जस्टिस यहाँ बीकानेर आए तो उनका भी अब बीकानेर से संबंध हो गया है कोई न कोई। कुछ चीजें आपको देख के भी जाएंगे। यहाँ मैं एक और बड़े विषय का ध्यान आकर्षित करना चाहता हूं सर, और ये छोटा विषय नहीं है। और मैं कभी-कभी कहता हूं honourable, honourable chief justice of India साहब को कि आप अमर हो गए। कारण क्या था कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने, जिन्होंने संविधान के रचयिता उनको कहा जाता है, संविधान ड्राफ्टिंग कमेटी थी उसके वो चेयरमैन थे, संविधान के शिल्पी भी उनको कहा जाता है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में उनकी स्टेच्यू नहीं थी। और सुप्रीम कोर्ट में स्टेच्यू कैसे लगे, तो मैंने चर्चा करते करते इनको एक सुझाव दिया। मैंने कहा sir doctor B R Ambedkar बहुत अच्छे एडवोकेट थे, तो जब उन्होंने एडवोकेट के रूप में एनरोल किया बॉम्बे हाई कोर्ट में, तो वो वर्ष था 1923, 1923। Now we are running in 2023। तो हंड्रेड ईयर की जर्नी एज ए एडवोकेट की डॉक्टर अंबेडकर की अगर हम याद करेंगे और उसके पे सेमिनार करेंगे कि वकीलों ने 100 साल में क्या पाया, वकीलों ने 100 साल में क्या खोया, तो एडवोकेट प्रोटेक्शन एक्ट की बात भी आ जाएगी। एडवोकेट को लोग इंश्योरेंस नहीं करते हैं, वो विषय भी आ जाएगा। क्यों ये विषय आपके है ना भाई साहब का नहीं है? नारायण जी चोपड़ा साहब बैठे हैं, आप एडवोकेट भी, विषय तो है ना ये, तो ये विषय भी आ जाएंगे। तो हम ऑनरेबल सीजीआई साहब ने उसको हाँ किया और एक बहुत ही सुंदर जो मूर्ति बनी है, डॉक्टर बी आर अंबेडकर साहब की बहुत मूर्तियां लगी हुई है जी देश में, ऐसा नहीं है, बहुत लगी हुई है, लेकिन वकील की वेशभूषा में सुप्रीम कोर्ट में ही लगी हुई है, और वो भी doctor honourable doctor B I Chandrachud साहब के निर्देशों में लगी है। उन्होंने मूर्ति इतनी सुंदर बनाई है, उसके लिए भी मैं बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन करता हूं, धन्यवाद देता हूं हमारे मुख्य न्यायाधीश भारत को, जिन्होंने इतना बड़ा जो है एक काम हाथ में लिया, और इसके लिए भी आप इतिहास में अमर हो जाएंगे। आज बहुत से लोग, वो टूरिस्ट डेस्टिनेशन बन गया सर अपना आप ही। So many people have come there. अच्छा, वकील की वेशभूषा में बाबा साहब अंबेडकर है क्या? फूल चढ़ाते हैं, बहुत से लोग जा रहे हैं, हमारे बहुत से एमपी भी गए और उन्होंने धन्यवाद मुझे भी आकर के दिया। मैंने कहा वो सीजीआई साहब को धन्यवाद दो। तो ऐसा सुंदर काम आपने किया, उसके लिए भी आपको धन्यवाद। मैं बाकी जो चीजें हैं आपके ध्यान में लाना चाहता हूं कि यहाँ टेलीलॉ का भी जिक्र आया, न्याय बंधु का भी आया, न्याय सेतु का भी आया, वीएलई का भी आया, डीएम का भी आया, दिशा स्कीम है न्याय सहायक, दिशा स्कीम है हमारे न्याय विभाग की, उसमें न्याय सहायक, इसकी शुरुआत तो बीकानेर से हुई है। आज उसके लिए भी ताली बजा दो जोरदार। शुरुआत ही बीकानेर से हुई है। जब कभी इतिहास देखा जाएगा न्याय सहायक का तो बोला कहां से शुरू हुआ, बोला बीकानेर से। न्याय सहायक भी है। बहुत से वकील हम उपलब्ध करवाते हैं नागरिकों को कि ये टेक्निकल जानकारी रखता है, ये न्याय बंधु है, ये वीएलई है, विलेज लेवल एंटरप्रेन्योर है, ये डीएम है, डिस्ट्रिक्ट मैनेजर है, ये न्याय सहायक है। ये जब भी कोई दिक्कत आए आपका कोई पैसा नहीं लगेगा। ये जो नालसा, सालसा, डालसा, अब तो तालुका तक चला गया ही। तो ये जो सारी संस्थाएं हैं वो नागरिकों का एक विषय जब संविधान बना था तब आया था कि अब कोई गरीब आदमी है और वो अमीर वकील नहीं कर सकता तो क्या करें, हमारा फंडामेंटल राइट्स कहां चला गया। तो ये जो एक स्लोगन है, हक हमारा भी तो है। तो जब गांव का आदमी बोलता है कि हक हमारा भी, भी है, उपलब्ध कराओ, तो ये डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस बहुत तेजी से इन सुविधाओं को उपलब्ध करा रहे हैं। जब मैं आया तो यहाँ मेघना शर्मा एक दोहा कह रही थी, मुझे वो लगा कि साहब मुझे पूछ रहे थे कि ये मारवाड़ी भाषा है क्या, मैंने कहा ये मारवाड़ी में है। दोहा क्या था कि धोरारी धरती जठे चांदी रो आसमान, रंग रंगीलो रस भरियो मारो प्यारो Rajasthan. सर इसका भावार्थ यह है कि our Rajasthan is colourful sir. हमारे Rajasthan में डेजर्ट जरूर है सर, लेकिन हम पगड़ी भी कलरफुल, आपको जो पगड़ी पहना ही है ना वीसी साहब ने, ये भी कलरफुल है सर। हमारे महिलाओं के जो कपड़े भी है कलरफुल है, पुरुषों के कपड़े भी कलरफुल है सर। हम भी we belongs to colour sir. तो हमारा Rajasthan कलरफुल है, इस दो में ऐसा कहा जाता है। और ये अमृतकाल है, इसमें रस भरने का काम हमारा रेगिस्तान के नागरिक करें, ये भी उसमें एक भाव है। और सैंड ड्यून्स हैं सर हमारे यहाँ, तो सैंड ड्यून्स जब होते हैं तो रात्रि में कई बार लगता है कि क्या है भाई, तो वो चमकते हैं सर, हाँ सोने की तरह चमकता है, ये स्थान सोने जैसा है। तो ऊपर देखता है आकाश की तरफ तो उसको चांदी जैसा नजर आता है। इसलिए उन्होंने कहा सोनेरी धरती जठे चांदी रो आसमान। शिवजी भोजक तो ताली बजाओ तो जोर बजाओ बसे। सोनेरी धरती जठे चांदी रो आसमान, रंग रंगीलो रस भरियो मारो प्यारो Rajasthan. तो ये एक Rajasthan की विशेषता वाला एक विषय था। एक विषय और मैं छेड़ता हूं, वो भी अच्छा विषय है कि बनारस हिंदू विश्वविद्यालय से हमने क्यों महाराजा गंगा सिंह विश्वविद्यालय चुना, ये भी एक विषय रहता लोगों को। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय से 17 स्टूडेंट हमारे यहाँ ठाकुर जसवंत सिंह जी जो कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली के मेंबर थे, उन्होंने उनको बुलाया और गर्मियों में आए थे, यहाँ बीकानेर रहे। और बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के जो 17 ऐसे स्टूडेंट हैं उनके परिवार के लोग हैं। मैं बनारस हिंदू विश्वविद्यालय गया था तो वीसी साहब से मैंने जैन साहब से आपकी बात भी कराई थी। तो आप बनारस का संबंध बीकानेर से जोड़ लो, उसका एक कारण है कि बनारस काशी है और बीकानेर छोटी काशी है, इसलिए संबंध वीसी साहब आप जोड़ लो, इसका संबंध जुड़ता भी है। और संविधान बनाने में 17 लोग स्टूडेंट कहीं नहीं आए, सब ये बीकानेर में आए। जसवंत सिंह जी बहुत विद्वान आदमी थे, वो हमारे कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली के मेंबर थे।
अलग अलग हिस्से से आए हुए लोगों ने संविधान निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इसलिए उन क्षेत्रों के लोगों को यह एहसास होता है कि वर्षों पहले इस संविधान को हमारे किसी ने किसी ने अपना बना लिया था। शायद बीकानेर की गाथा भी यही है। संविधान बहुत नज़दीकी तौर से बीकानेर से जुटा हुआ है। हमारा संविधान, हमारे संविधान निर्माताओं ने लगभग तीन साल की अनवरत तपस्या से निर्मित किया है। न्याय, स्वतंत्रता, समानता, लोकतंत्र, धर्मनिरपेक्षता आदि इसकी ज्ञानेंद्रियां हैं। हर दिन करोड़ों सपने कला, विज्ञान, वाणिज्य, सेवा, राजनीति एवं शासन के क्षेत्र में योग्यता के बल पर साकार होते हैं। यह संविधान की देन है जिससे करोड़ों लोगों के से सपने साकार हो रहे हैं। यह संविधान की ही देन है कि सभी लोग अपने सपने देखने को, सभी लोगों को अपने सपने देखने का मौका मिला है। हमारा संविधान हमारा सम्मान कार्यक्रम के इस कार्यक्रम के उपलक्ष्य भर हम सभी आज यहाँ मौजूद हैं। इस अवसर पर हमें कुछ बातों का ध्यान देना होगा। हमारा संविधान हमारा सम्मान, इस वाक्य का अर्थ क्या है? संविधान का आम जनजीवन में क्या महत्व है? संविधान कैसे हमारे आत्मसम्मान के लिए, गरिमा एवं नागरिक अवधारणा के लिए जरूरी है? आज इन्हीं विषयों पर आपसे बात करने के लिए मैं आप सबके बीच आया हूं। आज़ादी के बाद भारतीय संविधान के सामने कई चुनौतियां थी। विविधता से भरे समाज को साथ लेकर चलने की चुनौती, विभाजन के बाद बदली स्थिति में खुद को प्रासंगिक रखने की चुनौती एवं सबसे महत्वपूर्ण लोगों के जीवन में महत्व बनाए रखने की चुनौती थी।
हमारा संविधान तमाम इन चुनौतियों को पार करते हुए 75 वर्ष से हमें प्रेरित एवं मार्गदर्शित कर रहा है। हमारा संविधान हमारा सम्मान यह सिर्फ एक वाक्य नहीं है, बल्कि अपनत्व के भाव का परिचायक है, जो देश का संविधान देश के गर्व एवं स्वाभिमान का प्रतीक है। संविधान वह दस्तावेज है जिससे यह तो तय होता है कि देश किन मूल्यों पर चलेगा, राजनीतिक व्यवस्था कैसी होगी। यह भी तय होता है कि लोगों का जीवन कैसे होगा, उनके अधिकार क्या होंगे, दायित्व क्या होंगे, सरकार के दायित्व क्या होंगे। संविधान हमारे देश और नागरिकों की सामूहिक आकांक्षा, संविधान निर्माताओं एवं स्वतंत्रता से स्वतंत्रता सेनानियों के संघर्ष एवं आदर्शों को दिखाता है। भारतीय संविधान एक ऐसा दस्तावेज है जिसमें सामान्य सिद्धांतों और मानवीय भावनाओं को प्रकट करने वाले प्रावधान एवं प्रशासनिक विवरण एक साथ मिल जाते हैं। यह इतिहास से सीखे गए सबक को दर्शाता है और लोकतंत्र, कानून का शासन, मानवाधिकार और समानता जैसे सिद्धांतों के प्रति प्रतिबद्धता का प्रतीक है। जब लोग कहते हैं हमारा संविधान हमारा सम्मान है, तब वे उस मार्गदर्शक दस्तावेज के प्रति गहरी सराहना व्यक्त कर रहे हैं जो देश की पहचान को आकार देता है और शासन के लिए एक रूपरेखा प्रदान करता है। यह संविधान में निहित सिद्धांतों को बनाए रखने और एक न्यायपूर्ण एवं न्याय संगत समाज की दिशा में काम करने के लिए महत्व पर जोर देता है। संविधान किसी भी राष्ट्र की स्थिरता, प्रगति और एकता के लिए महत्व है, महत्वपूर्ण है। अक्सर संविधान के बारे में यह कहा जाता है कि भारत के कुछ बड़े वकीलों ने इसे बनाया। यह कहा जाता है कि संविधान बनाने में जनमानस का सहयोग नहीं था। ब्रिटेन के संवैधानिक विद्वान Ivor Jennings, sir Ivor Jennings ने यहां तक कहा था और कह दिया कि भारतीय संविधान वकीलों का स्वर्ग है, लॉयर्स पैराडाइज। पर मुझे सच तो पूछ लीजिए तो सच है कि संविधान सभा में कई वकील थे, कई वकील थे। डॉक्टर बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर सहित कई गणमान्य वकील शामिल थे। पर यह भी सच है कि संविधान मूलतः अंग्रेजी में लिखा गया था, पर यह कहना गलत होगा कि भारतीय संविधान को बस कुछ वकीलों ने मिलकर बनाया। भारतीय संविधान को बनाने में कई सामाजिक एवं राजनीतिक आंदोलनों का योगदान था। एक तरफ जहां अंग्रेजों के खिलाफ भारत में एक राजनीतिक आंदोलन चल रहा था, दूसरी तरफ भारत में व्याप्त सामाजिक असमानता को दूर करने के लिए एक सामाजिक आंदोलन भी चल रहा था। बाबा साहेब उस आंदोलन के बिल्कुल सामने थे, आगे थे। इन दोनों आंदोलनों का नतीजा था कि भारतीय संविधान में कैसी, ऐसे कैसी प्रावधानों की जगह मिली जिसकी वजह से देश की दिशा बदल गई। जब हम संविधान को देखते हैं तब यह यह पता चलता है कि संविधान का निर्माण तमाम वर्ग, समूह एवं नागरिकों के हितों को ध्यान में रखकर किया गया है। बाबा साहेब अंबेडकर ने संविधान के समावेशी भावना को व्यक्त करते हुए संविधान सभा में कहा था, The Constitution is not a mere lawyer's document. It is a vehicle of life and its spirit is always the spirit of age. मतलब संविधान केवल वकीलों का दस्तावेज नहीं है, यह जीवन जीने का वाहन है और इसकी आत्मा कई युगों की भावना है। जब आप संविधान में निहित अपने अधिकारों को पढ़ते हैं, उनके उपयोग के बारे में जानते हैं, जैसे आपको टेलीलॉ और बाकी ये आदर्श स्कीम से मिलता है, तब आपको पता चलता है कि संविधान हमारे दैनिक जीवन में कितना जरूरी है। आपके दैनिक मजदूरी, पेंशन, राशन, साफ पानी, पढ़ाई, स्वास्थ्य, इन सब का अधिकार हमें संविधान से आता है। यह स्पष्ट करता है कि संविधान सिर्फ न्यायालय, सरकारी दफ्तरों और किताबों तक ही सीमित नहीं है। यह कोर्ट के कॉरिडोर से लेकर गांव के चबूतरे तक अपना स्थान बनाए रह रहा है। मैं जिस राज्य से आता हूं, महाराष्ट्र, वहां कई लोग संविधान को लेकर बातें वटवृक्ष के एवं चबूतरे पर करते मिले पाएंगे, जिसे हम मराठी में संविधान कट्टा कहते हैं। संविधान कट्टा कहते हैं, कट्टा, गट्टा कहते हैं आप। Rajasthan के जयपुर में संविधान पार्क बनाया गया है, जिसमें संविधान की यात्रा एवं संविधान के बारे में विस्तार से बताया गया है। यह अपने तरह एक अपने तरह का देश भर में पहला संविधान पार्क है। संविधान की लोकप्रियता को बढ़ावा देने का सबसे अच्छा तरीका लोगों को उसके बारे में अधिक जानकारी देना है। इसलिए संविधान और उसके मूल्यों के साथ लोगों का परिचय कराने के लिए राज्य की भूमिका महत्वपूर्ण हो जाती है। इसलिए मैं आज department of justice Arjun Ram Meghwal ji को बहुत बहुत धन्यवाद मैं अपनी तरफ से अदा करना चाहता हूं।
भारतीय संविधान को सभी का संविधान माना जाता है, क्योंकि इसे समावेशी तौर पर बनाया गया था। कानून के समक्ष समानता का अधिकार संविधान देता है। इसमें निहित सिद्धांत और अधिकार सभी नागरिकों पर लागू होते हैं, चाहे उनकी पृष्ठभूमि, धर्म, जाति, लिंग या कोई अन्य विशेषता कुछ भी हो। यह सुनिश्चित करता है कि सभी व्यक्तियों के साथ समान व्यवहार किया जाए और उन और उन्हें समान अवसर प्राप्त हो। भारतीय संविधान की यह कई विशेषताएं उसे सभी समूहों के बीच स्वीकार्य बन, बनाती हैं। हमारे संविधान निर्माताओं ने उनके मन में व्यक्ति की गरिमा यानी ह्यूमन डिग्निटी का सर्वोच्च।